हेलो स्टूडेंट्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो लेक्चर। तो स्टूडेंट्स, हमारा चैप्टर चल रहा था Atomic structure और वहां पर हमने लास्ट लेक्चर तक हमने बोहर्स के पोस्टुलेट्स कंप्लीट कर लिए थे। इवन उसके बाद हमने जो बोहर मॉडल में, जो बोहर Atomic model है, वहां पर जब बोहर ने बोला था कि एक न्यूक्लियस के अराउंड electron एक कांस्टेंट रेडियस में मूव करता है, तो ऑब्वियसली उसको क्या कहते हैं आप, ऑर्बिट कहते हो। तो उस ऑर्बिट की रेडियस कैलकुलेट करना सीखा हमने। वहां पर जो electron रिवॉल्व कर रहा है उसकी वेलोसिटी कैलकुलेट करना सीखा। इवन उस ऑर्बिट में जो electron रिवॉल्व कर रहा है उस electron की total energy, kinetic energy and potential energy के बीच में हमने रिलेशन भी पढ़ा। और हमने डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी लेवल्स के लिए उन एनर्जी लेवल्स की वैल्यू क्या होती है वो भी हमने कैलकुलेट करना सीख लिया है। चलिए, तो I hope आपने सारे लेक्चर पिछले विजिट कर लिए होंगे। आज हम आगे मूव करते हैं और आज हम स्टार्ट करेंगे ionization energy and binding energy. ठीक है, तो देखिए दोनों ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है, दोनों के ऊपर अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल भी बनते हैं। ठीक है, तो आज हम इन दोनों टॉपिक को कवर करेंगे, इवन साथ में कुछ न्यूमेरिकल्स भी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो टॉपिक है सबसे पहला हमारा टॉपिक रहेगा आज का Ionization energy. Ionization energy को आप यहाँ भी पढ़ते हो और साथ में जो हमारा चैप्टर नंबर फोर है केमिकल बॉन्डिंग, वहां भी आप इसे स्टडी करते हो। क्या होती है Ionization energy? तो देखिए, किसी भी atom में एक न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के अराउंड इनफाइनाइट पॉसिबल पाथ होते हैं जहां पे electron रिवॉल्व करता है। तो सिंपल सा चीज है, Ionization energy को किस तरह से आप डिफाइन कर सकते हो कि किसी भी atom के आउटर मोस्ट शेल में से, किसी भी atom के आउटर मोस्ट शेल में से एक electron को रिमूव करने के लिए जिस एनर्जी की रिक्वायरमेंट है उसी एनर्जी को क्या कहते हो आप, Ionization energy कहते हो। मान लो कि आपके पास कोई atom है ए, कोई atom है ए, यहां से क्या होता है जब एक electron रिमूव होता है तो क्या होता है, ये ए प्लस आयन बनता है और electron रिमूव हो गया। तो atom से क्या बन गया, ये atom जो ए था वहां से क्या बन गया, ये ए पॉजिटिव आयन बन गया, जिसे आप क्या कहते हो, एक कैटायन भी कहते हो। ठीक है, तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर इसका आयोनाइजेशन हुआ, क्योंकि यहां पर कोई electron को आपको यहाँ क्या किया, electron को आपने यहां से रिमूव कर दिया। तो किसी भी atom के आउटर मोस्ट शेल में से एक electron को रिमूव करने के लिए जो एनर्जी आप प्रोवाइड करते हो उसी एनर्जी को क्या कहते हो आप, Ionization energy. और जो electron यहां से रिमूव हो जाता है वो कहां पर जाता है, तो ऑब्वियसली बात है atom तो बहुत छोटा था ना, उसको तो हल्के से डिस्टेंस में भेज दो electron को atom से, वो उसके लिए इन्फिनिटी हो जाएगा। तो electron कहाँ चला जाता है, इन्फिनिटी पे चला जाता है। तो यहां से यहां पर भेजने के लिए जो एनर्जी आपने दी है वो क्या है, Ionization energy. अच्छा, कितनी दी होगी आपने, तो ऑब्वियसली बात है इस एनर्जी गैप के इक्वली तो एनर्जी दी है। तो इस एनर्जी गैप को क्या कहूंगा मैं, बताओ किस तरह से डिनोट करूंगा, डेल्टा ई से। बताओ ये डेल्टा ई क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा। देखो मान लो कि ये मेरा हाइड्रोजन atom है, मेरा क्या है, ये हाइड्रोजन atom है। हाइड्रोजन atom में सिर्फ एक electron होता है और वो कहाँ होता है, n is equal to one, मतलब कि फर्स्ट शेल में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो यही क्या है, इसकी Valance shell है। तो इस Valance shell में से electron को आपने रिमूव करके कहाँ भेज दिया है, इन्फिनिटी पे भेज दिया है। तो जो एनर्जी आपने दी है वो एनर्जी किसके इक्वल होगी, इस एनर्जी गैप के इक्वल होगी। ये एनर्जी गैप कितना हो जाएगा बताओ, E infinity minus E one के इक्वल हो जाएगा। ध्यान से देखो, ई इन्फिनिटी कितना होगा, ऑब्वियसली बात है ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, minus thirteen point six into Z square upon N square electron volt, यही होता है। Z की वैल्यू हाइड्रोजन के लिए वन है, एन की वैल्यू कितनी है बताओ फर्स्ट शेल में हाइड्रोजन के लिए, तो ये हो गया वन। तो E infinity, sorry E infinity की बात कर रहा था मैं, सॉरी ई इन्फिनिटी कितना हो जाएगा, देखो इन्फिनाइट शेल रखूंगा, ठीक है, एन कौन सा होगा इन्फिनिटी, तो किसी को भी इन्फिनाइट से डिवाइड करोगे वैल्यू कितनी आएगी, जीरो है। तो ई इन्फिनिटी कितना हो गया, जीरो माइनस माइनस, अब देखो ई वन बताना है, तो ई वन किसके इक्वल हो गया, ऑब्वियसली माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स के इक्वल हो गया ना, minus thirteen point six electron volt के इक्वल हो गया। तो यहां पर इसकी Ionization energy डेल्टा ई किसके इक्वल आ गई, plus thirteen point six electron volt के इक्वल आ गई। तो यहां पर आप बोल सकते हो कि for the hydrogen atom, for hydrogen atom उसकी जो Ionization energy है वो फर्स्ट शेल के एनर्जी की क्या होगी, इक्वल होगी, नेगेटिव एंड इक्वल होगी, ठीक है। देखो इस तरह से लिख सकते हो कि ionization energy is equal to total energy and minus. देखो हाइड्रोजन atom के लिए फर्स्ट शेल की टोटल एनर्जी कितनी होती है, माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स होती है, ये तो हमने पढ़ा है, ठीक है। तो उसका आगे क्या लगा दो, माइनस लगा दो, तो किसकी इक्वल हो जाएगी, Ionization energy हो जाएगी। तो for the hydrogen atom ionization energy total energy क्या होगी, नेगेटिव होगी। अच्छा, अगर हाइड्रोजन लाइक atom हो तो फॉर हाइड्रोजन लाइक atom उनके लिए आप Ionization energy को किस तरह से रिप्रेजेंट करोगे, तो फॉर हाइड्रोजन लाइक atom के लिए जो Ionization energy होगी बताओ कितनी हो जाएगी, वो thirteen point six into Z square electron volt के हो जाएगी इक्वल, ठीक है। देखो हाइड्रोजन atom के लिए Ionization energy कितनी आई, थर्टीन पॉइंट सिक्स आई प्लस में, ठीक है। तो हाइड्रोजन लाइक atom के लिए कितनी हो जाएगी, thirteen point six into Z square electron volt. बस आप एटॉमिक नंबर में वेरी करोगे ना वहां पर, क्योंकि देखो जब हमने एनर्जी शेल्स की एनर्जी के बारे में पढ़ा था, जैसे ये होता है n is equal to one, ये होता है टू, ये थ्री, ये फोर, ये हाइड्रोजन atom के लिए है मान लो, तो ये एनर्जी शेल्स की वैल्यू कितनी होती थी, minus thirteen point six, minus three point four, minus one point five one, minus point eight five, यही तो होती थी वैल्यू। और हाइड्रोजन लाइक atom के लिए कितनी होती थी, For hydrogen like atom उनके लिए कितनी होती थी ये minus thirteen point six into Z square. वही तो फर्क आता है, एन की वैल्यू तो अभी सबके लिए सेम चल रही है, बस जेड स्क्वायर में तो फर्क आ रहा है ना आपके, वहीं पर वेरिएशन आ रहा है। हाइड्रोजन के लिए जेड की वैल्यू होती है वन, अगर दूसरे atom होते हैं तो उनके लिए जेड की वैल्यू चेंज होगी। तो इसलिए यहाँ पर जो Ionization energy होगी वो thirteen point six into Z square electron volt के क्या होगी, इक्वल होगी। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज मैं लिख सकता हूं। अच्छा, मैंने इसकी डेफिनेशन नहीं लिखा है आपको, तो यहां पर आप डेफिनेशन लिख लीजिए। It is defined as energy required to remove an electron from the valence shell of an atom. ठीक है, ये तो हो गई इसकी डेफिनेशन। ठीक है, और हमने पढ़ लिया कि हाइड्रोजन atom के लिए उसकी जो Ionization energy है उसकी टोटल एनर्जी क्या हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी। और हाइड्रोजन लाइक atom के लिए कितनी हो जाएगी, जो Ionization energy thirteen point six into Z square electron volt के इक्वल हो जाएगी। सही है, यहां तक क्लियर है। तो ये था कंसेप्ट Ionization energy का। बहुत सिंपल कंसेप्ट है, इसमें कोई लेंथी बहुत बड़ी कोई डेफिनेशन नहीं है, बहुत बड़ा है कोई एक्सप्लेनेशन, बहुत सिंपल है कि किसी भी atom के Valance shell में से एक electron को रिमूव करके इन्फिनिटी में भेज रहे हो तो वो एनर्जी क्या है, Ionization energy. और ये किसके इक्वल होगी, इस एनर्जी गैप के इक्वल होगी। ये एनर्जी गैप कितना होगा, तो ऑब्वियसली बात है अगर हाइड्रोजन के लिए पढ़ रहे हो तो इन्फिनिटी माइनस ई वन। तो हमने देख लिया कि हाइड्रोजन atom के लिए जो उसकी Ionization energy है वो उसके फर्स्ट शेल की जो टोटल एनर्जी है उसके क्या है, नेगेटिव आ रही है, इसलिए हमने ये रिलेशन बनाया। ठीक है, तो ये रिलेशन I hope आपको समझ में आ गया होगा कि ये रिलेशन कैसे बना है। क्लियर है। अब अगर हाइड्रोजन लाइक atom के लिए पूछता आपको तो बस आपको क्या करो, यहाँ पर thirteen point six into Z square electron volt से मल्टीप्लाई कर दो। अच्छा, कभी कभी क्या होता है, एग्जामिनर हमें परेशान करता है। कैसे? वो बोलेगा कि नहीं, जो Ionization energy की वैल्यू है वो मुझे जूल में लिख के दो या फिर किलो जूल में लिख के दो। तो आप क्या करोगे, इस electron वोल्ट को किलो जूल के अंदर कन्वर्ट करोगे। कैसे करोगे, तो देखो वन electron वोल्ट कितना होता है बेटा, ये होता है 96 किलो जूल पर मोल होता है। कितना होता है, 96 किलो जूल पर मोल होता है। तो अगर इस पोर्शन को, इतनी एनर्जी को किलो जूल में कन्वर्ट करना है तो कितना हो जाएगा ये बताओ, 13.6 into Z square into ninety six kilo joule per mole. ये हो गया आपकी Ionization energy की वैल्यू, और ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है, हो जाएगा क्लियर कंसेप्ट पूरा। ठीक है, चलिए जल्दी से इसे नोट कीजिए, फिर हम आगे मूव करते हैं।
कर लिया नोट? चलिए, अच्छा एक छोटी सी चीज मैं आपको बताना भूल गया कि यहां पर ये जो एनर्जी है ये क्या होगी, electron volt पर atom के लिए होगी। किसके लिए होगी? Electron volt पर atom, क्योंकि एक atom के लिए बाहर स्टडी कर रहे हो ना, तो electron volt पर atom होगी। और दूसरी चीज मैं आपको ये बताना भूल गया कि ये जो एनर्जी है ये कब होगी, energy of first shell, energy of first shell, इसी के लिए ही एप्लीकेबल है। क्यों? क्योंकि हमने क्या बोला है, hydrogen like atom. Hydrogen like atom का मतलब क्या हुआ कि ऐसे स्पीसीज जहां पर Valance shell में कितना electron होगा, ओनली वन electron होगा ना, तो ऑब्वियसली बात है वन electron होगा तो कहां पर होगा, वो फर्स्ट शेल में तो प्रेजेंट होगा, सही है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलो आगे चलिए, अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक Binding energy की। चलिए तो समझिए अब Binding energy क्या होता है। यहां पर मैं आपको दो एनर्जी सिखाऊंगा, एक तो होगा Binding energy और एक होगा Excitation energy. दोनों को ध्यान से समझिएगा, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। देखो मान लो कि यहां पर आपका न्यूक्लियस है और ये आपके शेल्स है, ठीक है, ये n is equal to one है, ये टू है, ये थ्री है। अगर ये हाइड्रोजन atom है तो मुझे बताओ हाइड्रोजन atom के लिए कहां पर होगा electron? ऑब्वियसली बात है यहां पर होगा ना, फर्स्ट शेल में, ठीक है। तो जो यहां पर electron है वो क्या होगा, न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में क्या होगा, ये electron nucleus के इन्फ्लुएंस में क्या होगा, इसके अट्रैक्शन फोर्स की वजह से क्या होगा, यहां पर रिवॉल्व कर रहा होगा न्यूक्लियस के अराउंड। अच्छा, अगर ये electron, ध्यान से समझना, बोहर के पोस्टुलेट से क्या बोला था कि जब electron रिवॉल्व करता है न्यूक्लियस के अराउंड तब ना तो वो एनर्जी लॉस करता है और ना ही वो एनर्जी गेन करता है। फिर उसका नेक्स्ट पोस्टुलेट ये था कि जब electron nucleus के अराउंड रिवॉल्व कर रहा है तब उसको अगर एक्सटर्नल कुछ एनर्जी दी जाए, इसके ऊपर अगर मैं फोटोन इंसिडेंट कराऊं, कोई लाइट एनर्जी अगर इंसिडेंट कराऊं, तो ये electron क्या करेगा, एनर्जी को एब्जॉर्ब करके लोअर एनर्जी लेवल से कहां चला जाएगा, higher energy level में चला जाएगा। तो यही किया मैंने यहाँ पर, मैंने इस electron को कुछ एनर्जी दी जिसको इसने एब्जॉर्ब किया और ये कहां चला गया, लोअर एनर्जी लेवल से higher energy level, मान लीजिए कि n is equal to three में चला गया। यहां पर जो इसकी लाइफ पीरियड है, इसका जो लाइफ है वो कितना रहेगा, ten to the power minus eight second तक रहेगा। अच्छा, अब समझने वाली बात क्या है कि देखो electron को आपने कुछ एनर्जी दी, इस electron ने उस एनर्जी को एब्जॉर्ब किया और वो कहां चला गया, higher energy level में चला गया। तो लोअर से जब हायर में गया तो मुझे बताओ कि यहां पर जो एनर्जी लगी है डेल्टा ई, वो डेल्टा ई किसके इक्वल होगी? ये डेल्टा ई देखो यहां पर electron क्या हुआ, लोअर से हायर में एक्साइट हुआ है, तो इस एनर्जी को तो कहते हो आप, पहली बात इस एनर्जी को क्या कहते हो आप, Excitation energy कहते हो। एक बात तो ये क्लियर है कि Excitation energy क्या होता है, जहां पर electron को आप एनर्जी प्रोवाइड करते हो और वो electron एनर्जी एब्जॉर्ब करके लोअर एनर्जी लेवल से एक्साइट होकर कहां चला जाता है, higher energy level में चला जाता है। उस एनर्जी क्या कहते हो आप, Excitation energy. ये जो Excitation energy है, ये बताओ ये डेल्टा ई ये किसके इक्वल होगा? ऑब्वियसली बात है इस एनर्जी गैप के इक्वल होगा, वन और थ्री के एनर्जी गैप के इक्वल होगा। ये एनर्जी गैप, अगर ये हाइड्रोजन atom है तो बताओ ये एनर्जी गैप कितना होगा? ऑब्वियसली बात है E three minus E one इतना ही होगा। और इस एनर्जी गैप को जब आप कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा आपके पास 12.09 electron volt. कितना आएगा? 12.09 electron volt आएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि हाइड्रोजन atom के लिए जो एनर्जी गैप होता है कितना था, 12.09 electron volt होता है। नहीं ध्यान है आप कैलकुलेट कर लीजिए, थर्ड की एनर्जी लिखिए माइनस फर्स्ट की एनर्जी लिखिए, आपके पास वैल्यू आ जाएगी। हमें यहाँ ये समझना है कि electron, जब हमने इस electron को कुछ एनर्जी दी, ये electron एक्साइट होकर higher energy level में चला गया, तो एक्साइट होकर गया तो इस एनर्जी को क्या कहते हैं, Excitation energy. अब समझिए, अगर इस electron को जब एक्साइट करके थर्ड में चला गया और अब इसको मैंने वापस कुछ एनर्जी दी जिसकी वजह से electron कहां चला गया, इस यहां पर जब electron है अभी भी ये क्या है, न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में है, यहां पर भी इसका अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है, लेकिन अब मैंने इसको एनर्जी दी तो इस एनर्जी की वजह से ये electron कहां चला गया, इंफिनिटी पे चला गया। तो इस एनर्जी को जहां पर electron पर्टिकुलर किसी सेल गिवन शेल के अंदर प्रेजेंट है, जहां से electron को अगर इंफिनिटी पे भेज दिया मैंने, तो उस एनर्जी को क्या बोलूंगा मैं, Binding energy बोलूंगा। क्या बोलूंगा मैं, Binding energy बोलूंगा। तो सिंपल सी चीज है Binding energy कि it is defined as energy required to remove an electron from given cell, from given shell. किसी भी शेल के अंदर electron अगर आपको प्रेजेंट है और उस electron को अगर आपने एनर्जी देके इन्फिनाइट पे भेज दिया तो उसी एनर्जी क्या बोलते हैं आप, Binding energy बोलते हो। Ionization energy और Binding energy में बहुत बड़ा डिफरेंस है। Ionization energy कहती है कि Valance shell में से अगर भेजा आपने इंफिनिटी पे तो उससे क्या कहोगे आप, Ionization energy. Binding energy कहते हैं कि जरूरी नहीं कि आप Valance shell से भेजो, फर्स्ट सेकंड थर्ड जहां पर भी electron प्रेजेंट है वहीं से अगर electron को आपने इंफिनिटी पे भेज दिया तो क्या है, उसकी Binding energy है। अच्छा एक और चीज और समझो, ये एनर्जी कितनी होगी? ऑब्वियसली बात है, एनर्जी गैप के इक्वल एनर्जी होगी। ये एनर्जी के कितना हो जाएगा बताओ, ये एनर्जी गैप कितना हो जाएगा, delta E, E infinite minus E three. Obviously बात है, इसे आप कैलकुलेट कर सकते हो। ये डेल्टा ई कितना आएगा, ये 1.51 electron वोल्ट आएगा। कितना आएगा, 1.51 electron वोल्ट आएगा। ठीक है, ध्यान से समझो, ये हाइड्रोजन atom है। हाइड्रोजन atom के लिए जो फर्स्ट शेल की एनर्जी होती है ये कितनी होती है, ये होती है minus thirteen point six electron volt. Second की कितनी होती है, ये होती है minus three point four electron volt. Third की कितनी होती है, minus one point five one electron volt. अब देखो, आपने थर्ड से इनफाइनाइट में भेजा था ना, तो एनर्जी कितनी आई, plus one point five one electron volt. तो binding energy इस शेल की एनर्जी की क्या आई, इक्वल एंड अपोजिट आई। अगर मैं सेकंड से भेजता इसे इंफिनिटी पर, मान लो कि मेरा electron होता सेकंड पर और यहां से मैं इनफाइनाइट पे भेजता, तो बताओ ये डेल्टा ई कितना लगता, ये डेल्टा ई लग जाता आपके पास plus three point four electron volt. क्यों, इनफाइनाइट माइनस ई टू तो कितना है, plus three point four electron volt. तो आप देख पा रहे हो, ध्यान से देखो, इस रिलेशन को समझने की कोशिश करो कि जो binding energy है वो इस पर्टिकुलर जहां पर जिस शेल के अंदर electron गिवन है उसकी शेल की एनर्जी के इक्वल एंड क्या आ रही है, अपोजिट आ रही है। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं कि binding energy is equal to energy of nth shell, और क्या लगा दो साथ में, मोड लगा दो। क्या लगा दो, मोड लगा दो। सही है ना, कि जो binding energy है वो एनर्जी ऑफ nth shell के क्या है, इक्वल एंड अपोजिट है। तो माइनस को पॉजिटिव करने के लिए क्या लगा दिया हमने, मोड लगा दिया। क्या बात समझ में आती है? ध्यान से देखो कि हमने थ-, जब थर्ड से निकाला तो energy plus one point five one electron volt आई, तो थर्ड शेल की एनर्जी के इक्वल एंड अपोजिट है, सही है। तो binding energy फॉर थर्ड क्या होगी, एनर्जी ऑफ थर्ड शेल, उसके क्या लगा दो, मोड लगा दो। सेकंड के लिए अगर पूछे तो binding energy कितनी हो जाएगी, एनर्जी ऑफ सेकंड शेल, और क्या लगा दो, मोड लगा दो। देखो उसके इक्वल आ रही है, सही है। अच्छा एक और चीज, अगर, अगर electron मान लो कि फर्स्ट में ही होता और यहां से अगर मैं इनफाइनाइट में भेजता तब तो हाँ उस टाइम पे ये Ionization energy किसके इक्वल होती, binding energy के इक्वल होती। जब आपके पास n is equal to one हो तब, जब आपके पास कौन सा शेल हो, फर्स्ट शेल हो हाइड्रोजन atom के लिए, for only for only for hydrogen and hydrogen like atom के लिए n is equal to क्या रहेगा, 1 रहेगा। तो उस टाइम पे यहां से अगर आप इनफाइनाइट पे electron को भेज रहे हो, इनफाइनाइट से सॉरी यहां से फर्स्ट शेल से अगर electron को इनफाइनाइट पे भेज रहे हो तो ऑब्वियसली बात है ये Valance shell होगा इनके लिए, तो, तो Valance shell से electron को भेजते हो तो Ionization energy होती है, और ये binding energy के इक्वल भी आप बोल सकते हो, ठीक है। तो जब n is equal to 1 होगा तो Ionization energy किसके इक्वल हो जाएगी, binding energy के इक्वल हो जाएगी। समझ में आता है? तो दो एनर्जी है, ध्यान से समझिए।
एक तो था एक्साइटेशन और एक था बाइंडिंग। एक्साइटेशन मतलब कि जब electron को लोअर एनर्जी लेवल से एक्साइट करके अपने higher energy लेवल में भेज दिया, वो तो क्या हो गया, Excitation energy. और दूसरी चीज Binding energy, एक्साइट करके आपने कहीं भी electron को भेजा हो, वहां से उस हायर लेवल से अगर electron को आपने रिमूव करके इंफिनिटी पे भेज दिया तो वो क्या हो जाएगी, Binding energy हो जाएगी। सिंपल सी चीज है, ठीक है। चलिए जल्दी से इसे नोट कीजिए, फिर हम आगे मूव करते हैं। चलिए कर लिया नोट, रिमूव करो इसको, हटाओ। चलिए देखिए, देखिए सुनो, तो अभी तक हमने Ionization energy कंप्लीट कर ली, Binding energy और Excitation energy कंप्लीट कर ली। अब हम कुछ न्यूमेरिकल करते हैं on the basis of Bohr model, ठीक है। बोहर मॉडल के ऊपर कुछ न्यूमेरिकल करते हैं जो आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट यहां पर आपके पास न्यूमेरिकल है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, क्या बोल रहा है question, the radii of two Bohr orbit, the radii of two Bohr orbit of the hydrogen atom are in the ratio of 4 ratio 9. You have to calculate here the energy difference, the energy difference between them. Okay, चलिए यहां पर आपको कुछ ऑप्शन भी गिवन है। ऑप्शन नंबर ए गिवन है आपको 1.89 electron volt, option number B given है आपको 3.4 electron volt, option number C given है 12.09 electron volt and option number D given है 0.472 electron volt. चलिए तो देखो बेटा, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपके पास हाइड्रोजन atom की दो बोहर ऑर्बिट की रेडियाई गिवन है जिनका रेशियो क्या है, फोर रेशियो नाइन है। मतलब कि मान लो कि ये आपका हाइड्रोजन atom है, ये न्यूक्लियस, ये कोई ऑर्बिट है, ये मैं नहीं कह रहा हूं कि ये फर्स्ट ऑर्बिट है, ठीक है, कोई भी ऑर्बिट है, ठीक है। दो ऑर्बिट का यहां पर रेशियो गिवन है ऑर्बिट का रेडियो, रेडियस रेशियो गिवन है वो कितना है, R one upon R two. R one और आर टू में ये नहीं कह रहा हूं कि ये फर्स्ट शेल और सेकंड शेल है, रैंडमली मान रहा हूं। इनका रेशियो कितना गिवन है, फोर अपॉन नाइन गिवन है, ठीक है। फिर, फिर इसने ये बोला है कि the energy difference between them, इन दोनों रेडियस रेशियो के लिए मान लो कि दोनों कोई से भी ऑर्बिट है, इन दोनों ऑर्बिट का एनर्जी का आपको क्या करना है, एनर्जी डिफरेंस आपको कैलकुलेट करना है। तो देखो सिंपल सी चीज है, आपके पास क्या है, दो ऑर्बिट का रेडियस रेशियो गिवन है, लेकिन आपके पास ऑर्बिट नहीं गिवन है, नंबर ऑफ शेल तो पता होनी चाहिए ना कि कौन से दो ऑर्बिट का रेशियो है ये। तो पहली बात हमें यहां पर दोनों के नंबर ऑफ शेल आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो देखो आपने पढ़ा है कि, कि जो रेडियस होती है बोहर की, जो रेडियस होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है N square upon Z angstrom के, ऑब्वियसली बात है। अब यहां पर देखो Z एटॉमिक नंबर हाइड्रोजन के लिए Z कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो ऑब्वियसली बात है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हो गई, एन स्क्वायर के हो गई। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं कि R one upon R two is equal to N one square upon N two square. R one upon R two का रेशियो गिवन आपको फोर अपॉन नाइन, तो ये कितना आ गया four upon nine is equal to N one upon N two whole square. बताओ नंबर ऑफ शेल का रेशियो कितना आ जाएगा यहाँ पर, टू अपॉन थ्री आ जाएगा। देखो N one upon N two, कोई भी दो शेल है, जो भी दो ऑर्बिट बोला था उस दोनों ऑर्बिट का रेशियो कितना आया, टू अपॉन थ्री आया। अच्छा यहां पर ये कभी नहीं बोल सकते आप कि एन वन आपका टू हो गया है और एन टू आपका थ्री हो गया है, ये आप कभी नहीं बोलोगे। क्यों? क्योंकि यहां पर आपको पहले बोला ये रेशियो है, ये रेशियो है, रेशियो मतलब कि टू अपॉन थ्री भी एक ऑर्बिट का क्या है, नंबर ऑफ शेल का रेशियो है। अब देखो ये टू अपॉन थ्री भी हो सकता है या फिर फोर अपॉन सिक्स भी तो हो सकता है। क्यों? क्योंकि देखो इन दोनों का रेशियो भी कितना आ रहा है, टू अपॉन थ्री आ रहा है। ये सिक्स अपॉन नाइन भी तो हो सकता है, क्यों? क्योंकि इनका रेशियो भी कितना आ रहा है, टू अपॉन थ्री आ रहा है। तो कोई सी भी शेल हो सकती है, ये टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, फोर हो सकती है, सिक्स होती है, सिक्स नाइन हो सकती है, कोई सी भी हो सकती है। तो हमें क्या करना है, हमें यहां से अब देखो इन तीनों के लिए जो अभी हमने लिखा ना four upon six, six upon nine, इन सबके लिए रेशियो कैलकुलेट करना है, एनर्जी डिफरेंस कितना होगा वो हमें कैलकुलेट करना है। तो पहली बात यहां से स्टार्ट करते हैं, एनर्जी डिफरेंस कैसे कैलकुलेट करते हो? ऑब्वियसली बात है, एनर्जी डिफरेंस का मतलब क्या हो गया, delta E is equal to final energy minus first energy. Final कितनी है थर्ड, तो E three minus E two, सही है। तो delta E for the hydrogen atom के लिए थर्ड शेल की एनर्जी कितनी होती है, ये होती है minus one point five one electron volt, minus second shell की एनर्जी कितनी होती है, ये होती है minus three point four electron volt, ऑब्वियसली बात यही होता है। इनका एनर्जी डिफरेंस आप कैलकुलेट कर लो, ये डेल्टा ई आ जाएगा आपके पास 1.89 electron volt. मतलब कि E3 माइनस E2 का एनर्जी डिफरेंस कितना है, 1.89 electron volt. बताओ क्या ये ऑप्शन यहाँ पर गिवन है? हाँ देखो फर्स्ट नंबर पे गिवन है, तो ऑप्शन नंबर ए क्या आपका करेक्ट ऑप्शन है। अच्छा एक और बात, मैंने अभी क्या बोला, सबके लिए चेक करना है ना, तो ये जरूरी नहीं है कि एक ही क्वेश्चन आपका, एक ही मतलब ऑप्शन आपका सही हो, ये मल्टीपल टाइप का क्वेश्चन है। तब देखो अब 4 और 6 को कैलकुलेट करते हैं। देखो तो डेल्टा ई क्या हो जाएगा, E six minus E four, यही होता है। आप क्या करो, हाइड्रोजन के लिए 6 शेल की एनर्जी निकालो, उसको क्या करो फोर्स में से लेस कर दो, ये जो एनर्जी आएगी ये कितनी आएगी, point four seven two electron volt आएगी। कितनी आएगी, point four seven two electron volt आएगी। आप कैलकुलेट कर लेना। तो देखो क्या ये भी ऑप्शन में गिवन है? हाँ देखो ऑप्शन नंबर डी यही है। तो यहां पर ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर डी ये दोनों ही क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। अच्छा अब आप कहोगे सर सिक्स अपॉन नाइन को भी तो कैलकुलेट करो, तो मैं आपको बता दूं, देखो हमने जब हाइड्रोजन के लिए डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी लेवल्स की वैल्यू जब पढ़ी थी, एनर्जी लेवल की वैल्यू जब पढ़ी थी, हमने बताया था कि जैसे जैसे नंबर ऑफ शेल इंक्रीज होता है, ये जो सक्सेसिव एनर्जी लेवल होते हैं इनके एनर्जी गैप क्या होते हैं, डिक्रीज होते हैं। क्या होते हैं, डिक्रीज होते हैं। तो आप देखो ध्यान से, अगर 4 और 6 के बीच में एनर्जी डिफरेंस आ रहा है 0.472, तो 6 और 9 के इस बीच में जब एनर्जी डिफरेंस निकालोगे तो ये इससे भी कम आना चाहिए। क्या इससे छोटी वैल्यू इन दोनों ऑप्शन में गिवन है क्या? नहीं गिवन है। तो बस क्लियर हो गया कि सिर्फ ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर डी ये दोनों ही क्या आपके करेक्ट ऑप्शन है। क्लियर है? चलिए जल्दी से इसे नोट कीजिए, फिर हम आगे मूव करते हैं। कर लिया नोट? चलिए रफ कर दूं। देखिए अब आगे देखिए, अब आपको क्वेश्चन में पूछा है, एक और क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है क्वेश्चन कि the ionization energy, the ionization energy of hydrogen atom, of hydrogen atom in the ground state, in the ground state कितनी गिवन है, इज एक्स किलो जूल। ठीक है, फिर बोला है कि the energy, required to jump, energy required for an electron, sorry, energy required for an electron to jump second orbit to the third orbit will be। ठीक है, तो बस क्या बताना आपको, देखो आपके पास हाइड्रोजन atom है जहां पर ground state के लिए उसकी Ionization energy कितनी है, x किलो जूल है। आपको बताना है कि जब electron आपका थर्ड में से सेकंड ऑर्बिट में जंप करेगा तो उसके लिए कितनी energy की रिक्वायरमेंट है। चलिए तो ऐसा कीजिए कि आप वीडियो को पॉज कीजिए और खुद एक बार इसको ट्राई कीजिए। चलिए कर लिया। देखिए अब मैं सॉल्व करता हूँ आपको। देखो आपने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि जो Ionization energy होती है, वेट प्लीज, देखिए ये फर्स्ट शेल है, ये सेकंड शेल है और ये थर्ड शेल है। हाइड्रोजन atom की बात कर रहा है तो n is equal to one, n is equal to two and n is equal to three। अच्छा, उसने बोला है कि ionization energy of hydrogen atom in the ground state is x kilojoule. तो देखो हमने भी पढ़ा था कि जो Ionization energy होती है वो टोटल energy की क्या होगी, इक्वल एंड अपोजिट होगी, हमने पढ़ा था। तो देखो फॉर हाइड्रोजन atom के लिए ये पढ़ा था हमने। तो देखो अगर Ionization energy मेरे पास x किलो जूल है तो बताओ टोटल energy फर्स्ट शेल के लिए कितनी हो जाएगी, Ionization energy ground state के लिए ना, ground state मतलब कि n is equal to one, इसके लिए कितनी है, x किलो जूल है, तो इसकी टोटल energy कितनी हो जाएगी, माइनस एक्स किलो जूल हो जाएगी, ऑब्वियसली बात है। अब इसके ऊपर वाली कैलकुलेट कर लीजिए। देखिए फॉर्मूला क्या होता है, देखो आपने पढ़ा था energy का फॉर्मूला क्या होता है, minus thirteen point six into Z square upon N square. ये जो वैल्यू है ये तो गिवन है एक्स, तो इसको तो लिख दो आप माइनस एक्स। जेड हाइड्रोजन के लिए वन होता है तो इसको लिख दो वन, बचा एन, एन वेरी करेगा तो फर्स्ट के लिए एन तो कितना वन था, सेकंड के लिए कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, तो ये हो जाएगी माइनस एक्स बाई फोर, ये कितनी हो जाएगी minus x by nine energy हो जाएगी, सही है। अच्छा यहां तक समझ में आता है। अब क्या बोला इसने, अब उसने बोला कि energy required for an electron to jump second orbit to the third orbit, मतलब कि यहां से थर्ड में से जब सेकंड में electron जंप करेगा तो ये energy रिक्वायरमेंट कितनी होगी, तो बताओ डेल्टा ई कितना हो जाएगा, E three minus E two, put कीजिए E three minus E two की वैल्यू, थर्ड एनर्जी लेवल की वैल्यू कितनी है minus x upon nine, minus second की कितनी है माइनस एक्स बाई फोर।
ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा minus x by nine plus x by four. तो इसे आप कैलकुलेट कर लीजिए, ये आ जाएगा आपके पास five x by thirty six. तो here is the your answer. सही है। देखो क्या किया हमने, वापस बताता हूँ भाई। उसने बोला था कि मेरे पास ground state के लिए, हाइड्रोजन atom के लिए ground state के लिए Ionization energy है एक्स किलो जूल। तो Ionization energy होती है total energy equal and opposite. तो अगर Ionization energy x kilo joule है ground state के लिए तो उसकी टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी, माइनस एक्स किलो जूल हो जाएगी। अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था अपन ने। अगर ये माइनस एक्स किलो जूल हो चुकी है तो ऊपर वाली कैलकुलेट करो कितनी हो जाएगी, minus x by four, third की कितनी हो जाएगी माइनस एक्स बाई नाइन। कैसा ही, तो यहाँ से ये फॉर्मूला हमारे पास, ठीक है। फिर, फिर से बोला था कि भाई यहाँ से जब यहाँ पर थर्ड से जब सेकंड में electron जंप करेगा तो एनर्जी रिक्वायरमेंट कितनी है, तो ऑब्वियस बात है इस गैप के इक्वल तो एनर्जी चाहिए। ये गैप कितना हो जाएगा, delta is equal to E three minus E two. Solve कर लो, कितना जाएगा आपके पास, आंसर आ जाएगा five x by thirty six. Clear है। चलिए इसे नोट कीजिए, फिर एक और न्यूमेरिकल आपको मैं होमवर्क में देता हूँ, कर लिया नोट। चलिए अब देखिए आगे बात करते हैं। अब एक न्यूमेरिकल लिख रहा हूं आपके लिए, जो आपके लिए होमवर्क है, इसका आपको आंसर देना है। चलिए तो क्वेश्चन है आपके पास, the potential energy of electron. देखिए question, the potential energy of the electron present in the ground state of beryllium plus three ion is represented by. ठीक है, तो आपको ये बताना है कि बेरिलियम प्लस थ्री आयन के ground state में जो electron प्रेजेंट है उसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, ये आपको कैलकुलेट करना है। तो देखो इसका जो आंसर आएगा पोटेंशियल एनर्जी का, ये आ जाएगा आपके पास E by pi epsilon naught into R, okay, minus E square by pi epsilon naught into R, ये इसका आंसर आएगा। अब ये आपको सॉल्व करके बताना है, ठीक है, कर लोगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने Ionization energy कंप्लीट की, binding energy and excitation energy complete की, फिर हमने बोहर मॉडल पे कुछ न्यूमेरिकल किए। आई होप लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ।